मॉर्ले – मिंटो सुधार क्या था? मॉर्ले – मिंटो सुधार के क्या कारण थे? और भारतीय संवैधानिक इतिहास के विकास में मॉर्ले – मिंटो सुधार के महत्व क्या था, उस पर प्रकाश डालिए। ये सभी क्वेश्चन के आंसर मैं आज आपको बताने वाली हूँ। ये वो क्वेश्चन है जो कि अभी एलएलबी की एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले हैं, जिसको आप मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन कह सकते हैं। मैं डॉक्टर इरशाद खानम और आप सभी लोग देख रहे हैं आपकी अपनी यूट्यूब चैनल iLawTalks. हम बात कर रहे हैं भारतीय विधिक एवं संवैधानिक इतिहास का जो विषय एलएलबी का है उसके क्वेश्चन मॉर्ले मिंटो के विषय में।
टॉक्स।
भारतीय परिषद अधिनियम 1909 ब्रिटिश संसद का एक अधिनियम था जिसने विधान परिषद में कुछ सुधार पेश किए और ब्रिटिश भारत के शासन में भारतीयों को जो सीमित भागीदारी का अधिकार था उसको बढ़ाया। भारत के राज्य सचिव जॉन मॉर्ले और भारत के वायसराय मिंटो के चौथे अर्ल के नाम पर इसे आमतौर पर मॉर्ले – मिंटो सुधार कहा जाता है। मॉर्ले – मिंटो सुधार यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन की संसद द्वारा पारित एक अधिनियम था। इसे भारतीय परिषद अधिनियम 1909 के रूप में भी जाना जाता है। अगर भारतीय परिषद अधिनियम 1909 आर का कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो उसमें आपका मॉर्ले – मिंटो सुधार ही आएगा। मॉर्ले – मिंटो सुधार राज्य के सचिव जॉन मॉर्ले और वायसराय लॉर्ड पिंटो द्वारा प्रस्तावित किया गया था, इसीलिए इसका नाम जो है इन दोनों के नाम से रखा गया है मॉर्ले मिंटो। मॉर्ले – मिंटो रिफॉर्म के पीछे मुख्य उद्देश्य केंद्रीय और प्रांतीय प्रशासन में भारतीयों की भागीदारी में सीमित वृद्धि करना था। इस सुधार के तहत पृथक निर्वाचन मंडल की अवधारणा पेश की गई थी। अब मॉर्ले – मिंटो सुधार के क्या कारण थे उस पर हम चर्चा करते हैं। ऐसे क्या कारण हो गए थे कि मॉर्ले – मिंटो सुधार की आवश्यकता पड़ी। पहला, महारानी विक्टोरिया ने भारतीयों के साथ समान व्यवहार करने और भारतीयों को समान अवसर प्रदान करने का वादा किया था, लेकिन बहुत कम भारतीयों को ये अवसर मिल रहा था। सेकंड, ब्रिटिश अधिकारियों ने भारतीयों के साथ मिलकर काम करने से इनकार किया था। तीसरा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारतीयों को सिविल सेवा में प्रवेश करने में आने वाली कठिनाइयों को स्वीकार किया, इसलिए कांग्रेस ने विधानमंडल में अधिक भारतीयों के प्रतिनिधित्व की मांग करना शुरू कर दिया। लॉर्ड कर्जन ने 1905 में बंगाल के विभाजन को अंजाम दिया था। इसके परिणाम स्वरूप बंगाल में बड़े पैमाने पर विद्रोह हुआ। इसके बाद ब्रिटिश अधिकारियों ने भारतीयों के शासन में कुछ सुधारों की आवश्यकता को समझा, महसूस किया। अगला कारण, नरमपंथियों ने सरकार के सामने कुछ मांगे रखी, क्योंकि कांग्रेस के भीतर उग्रवाद का विस्तार हो रहा था। ब्रिटिश सरकार ने नरमवादियों की जो मांगे थी उसको देखते हुए नरमवादियों को शांत करने के लिए कुछ मांगों को स्वीकार कर लिया और उन्हें मॉर्ले मिंटो सुधारों के तहत पेश किया गया। अगला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 1906 में पहली बार होम रूल की मांग की थी। अगला, कांग्रेस की ओर से गोपाल कृष्ण गोखले ने राज्य सचिव जॉन मॉर्ले से मुलाकात की और भारत में स्वशासन की मांग की थी। आगा खान शिमला प्रतिनियुक्ति के नेतृत्व में मुसलमानों के एक समूह ने वायसराय लॉर्ड पिंटो से मुलाकात की और मुसलमानों के लिए अलग से निर्वाचन मंडल की मांग की थी। तो जो आगा खान थे, जो शिमला प्रतिनियुक्त थे, उन्होंने मुसलमानों के साथ एक समूह के साथ वो लॉर्ड मिंटो से जाके मिले और उन्होंने एक अलग निर्वाचन मंडल की डिमांड कर दी। 1906 का आम चुनाव ब्रिटिश लिबरल पार्टी ने जीता था। इससे ब्रिटिश भारत में सुधारों की संभावना बढ़ गई। उनका मानना था कि विधानमंडलों में मूल निवासियों का प्रतिनिधित्व बढ़ने से भारत में उनके शासन में वृद्धि होगी। अब उनका ऐसा मानना था कि अगर भारत में चुनाव होते हैं और चुनाव में जो भारत के मूल भारतीय लोग हैं, अगर वो उनको वोट दे के जिताते हैं तो उनको जो शासन कर रहे हैं वो हमारे देश में, भारत पे, उस शासन में उनकी ओर वृद्धि होगी। इस प्रकार राज्य सचिव जॉन मॉर्ले और वायसराय लॉर्ड मिंटो ने कुछ उपाय किए जिन्हें मॉर्ले मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है। मॉर्ले मिंटो सुधार के प्रमुख प्रावधान क्या क्या थे उसको हम देख लेते हैं। केंद्र और प्रांतों में विधान परिषद का आकार बढ़ गया। केंद्रीय विधान परिषद 16 से 60 सदस्यों तक पहुँच गई थी। बंगाल, मद्रास, बम्बई और संयुक्त प्रांत की विधान परिषदें प्रत्येक में 50 सदस्य हो गए थे। यानी बंगाल में 50, मद्रास में 50, बम्बई में 50, ऐसे जो विधान परिषदें थी उनमें 50 सदस्य हो गए थे। पंजाब, बर्मा और असम की विधान परिषदें थी जिनमें प्रत्येक में अब 30-30 सदस्य हो गए थे।
केंद्र और प्रांतों की विधान परिषदों में सदस्यों की चार श्रेणियाँ थी, जो इस प्रकार थी। पहले पदेन सदस्य, गवर्नर जनरल और कार्यकारी परिषद के सदस्य, और दूसरा मनोनीत अधिकारी, मनोनीत यानी जिसको कि मनोनीत किया गया था गवर्नर द्वारा या कहे कि ब्रिटिश शासन द्वारा, तो वो सदस्य सरकारी अधिकारी होते थे जिन्हें गवर्नर जनरल द्वारा नामित किया जाता था। तो पहले कौन होता था? पदेन सदस्य, जिसको कि पद दिया जाता था और वो गवर्नर जनरल और कार्यकारी परिषद के सदस्य होते थे। फिर मनोनीत अधिकारी होता था, तो ये सदस्य को कौन मनोनीत करता था? गवर्नर जनरल। फिर मनोनीत गैर आधिकारिक सदस्य, पहले कौन हो गया? मनोनीत आधिकारिक सदस्य यानी अधिकारी लेवल का कोई सदस्य, और गैर आधिकारिक सदस्य इसकी नियुक्ति कौन करता था? गवर्नर जनरल, ये मनोनीत करता था, लेकिन सरकारी अधिकारी नहीं होते थे, ये सरकार से हटकर कोई व्यक्ति होता था। और निर्वाचित सदस्य, भारतीयों की विभिन्न श्रेणियों द्वारा निर्वाचित सदस्यों को इसमें शामिल किया जाता था। अब निर्वाचित सदस्यों का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से किया जाता था। स्थानीय निकायों ने एक निर्वाचन मंडल का चुनाव किया जो प्रांतीय विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव करेगा। ये सदस्य बदले में केंद्रीय विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव करेंगे। निर्वाचित सदस्य स्थानीय निकायों, वाणिज्य मंडलों, जमींदारों, विश्वविद्यालयों, व्यापारी समुदायों और मुसलमानों में से थे। प्रांतीय परिषदों में गैर सरकारी सदस्य बहुमत में थे। गैर सरकारी सदस्य मतलब कौन? जो सरकार की सेवा में नहीं थे, जो अधिकारी नहीं थे, जो कर्मचारी नहीं थे, वो बहुमत में थे, यानी ज़्यादा संख्या में थे। हालाँकि चूँकि कुछ गैर आधिकारिक सदस्यों को नामांकित किया गया था, तो कुल मिलाकर गैर निर्वाचित सदस्य जो थे वो बहुमत में थे। भारतीयों को पहली बार इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की सदस्यता दी गई थी। इसने मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र की शुरुआत करी थी। कुछ निर्वाचन क्षेत्र मुसलमानों के लिए निर्धारित कर दिए गए थे और केवल मुसलमान ही अपने प्रतिनिधियों को वोट दे सकते थे। तो यहाँ हम ये कह सकते हैं कि यहाँ से जो है मुसलमान और हिंदुओं को बांटने की कोशिश की गई थी। अगला, सदस्य बजट पर चर्चा कर सकते थे और प्रस्ताव पेश कर सकते थे। वे जनहित के मुद्दों पर भी चर्चा कर सकते थे। वे पूरक प्रश्न भी पूछ सकते थे। विदेश नीति या रियासतों के साथ संबंधों पर किसी भी चर्चा की अनुमति नहीं थी।
लॉर्ड मिंटो ने मॉर्ले के बहुत समझाने पर, जो लॉर्ड मिंटो थे, मॉर्ले ने उनको बहुत समझाया, तब उन्होंने सत्येंद्र पी सिन्हा को वायसराय की कार्यकारी परिषद का पहला भारतीय सदस्य नियुक्त किया था। तो जो वायसराय की कार्यकारी परिषद थी उसमें पहला सदस्य कौन था? सत्येंद्र पी सिन्हा, जिसको कि लॉर्ड मिंटो ने किसके कहने से नियुक्त किया था? मॉर्ले के कहने पर। भारतीय मामलों के लिए राज्य सचिव की परिषद में दो भारतीयों को नामांकित किया गया था।